Guys, welcome to my YouTube channel Venus CricPedia. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज बात करेंगे लाहौर की। लाहौर इस बार PSL में कैसा परफॉर्म करने वाली है। लास्ट दो बार से तो एक कप जीत रही है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। इनफैक्ट अब से शाहीन शाह अफरीदी इस टीम के कैप्टन बने, लक पूरा चेंज हो गया। अब इसे लक ही बोल सकते हो, वरना ऐसी बात नहीं है कि पहले कप्तान अच्छे नहीं थे या पहले टीम अच्छी नहीं थी। बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर इस टीम को खेले हुए हैं, बहुत अच्छे प्लेयर इस टीम की कैप्टनसी कर चुके हैं, बट कप इनसे दूर था। इनफैक्ट ये इस टूर्नामेंट की हार सी भी कही जाती थी। इसकी हार लगा लगा के बहुत पैसे बनाए हैं अपन ने। आज बात करेंगे कि इस बार हमें इस टीम से क्या उम्मीदें हैं। फटाफट से बढ़ते हैं स्क्वाड की तरफ। तो ये स्क्वाड है, Fakhar Zaman, Sahibzada Farhan. मैंने कोशिश की है मेरी इलेवन लगाने की। Fakhar Zaman और Sahibzada Farhan को मैंने ओपनिंग पे रखा है। Fakhar Zaman को आप सब जानते हो। Sahibzada Farhan जो है ये डोमेस्टिक में काफ़ी परफॉर्म करते रहते हैं। एक चॉइस थी Sahibzada Farhan और Abdullah Shafique के बीच में, मैंने पिक किया Sahibzada Farhan को, क्योंकि वो एक बार सेट होने के बाद ज़्यादा तेज़ खेल सकते हैं Abdullah Shafique से। आ, तीन पे मैंने रखा है Shai Hope को। अब इन्होंने Shai Hope को अगर खरीदा है तो खिलाना चाहिए। इन पिचेस पे तो भाई साहब वो रनों की झड़ी लगा सकते हैं, बहुत रन बना सकते हैं। फिर आपको मिलेंगे Rassie van der Dussen, ये भी अच्छा करते हुए मिलेंगे क्योंकि पाकिस्तान में जो पिचेस बनती आई हैं हिस्टोरिकली वो बैटिंग फ्रेंडली होती हैं, तो मज़ा आएगा बैटिंग करने में इनको। नंबर पाँच में मैंने रखा है Ahsan Bhatti को। लास्ट ईयर मैंने इस बैट्समैन की कुछ झलक देखी थी और बहुत क्लीन स्ट्राइकर है, बेस अच्छा है, प्योर लेफ्ट हैंडर वाला स्विंग आता है इसका, तो मुझे काफ़ी पसंद है। I hope इसको खिलाएंगे ये। फिर मैंने रखा Sikandar Raza को। Sikandar Raza बैट बॉल दोनों से कंट्रीब्यूट करेंगे और इस समय Sikandar Raza दुनिया भर की लीग्स में अच्छा कर रहे हैं। फिर आपको मिलेगा David Wiese, जो कि एक शानदार प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से ये मैच जिता चुका है पास में भी कई बार लाहौर को। शाहीन अफरीदी आपको मिल जाएंगे उसके बाद as a bowler. Haris Rauf, Zaman Khan तीनों धुरंधर बॉलर हैं। आ, मुझे इनके बारे में ऐसा कोई बताना नहीं है, आप सब जानते हो कि ये लाहौर जो अच्छा कर रही है वो कर ही इस वजह से रही है क्योंकि इनके पास ये तीन चार बॉलर अच्छे हैं। फिर आपको मिलेगा एक चाइनामैन टाइप बॉलर है Syed Faridoun, ये मेलबर्न स्टार्स के लिए खेल चुका है। मैं इसको बहुत ग्रेट तो नहीं बोलूँगा लेकिन ठीक है। इन्होंने ना कोई बहुत अच्छा स्पिनर हायर नहीं किया इस बार, जो मैं देख पा रहा हूँ अभी तक। बाकी जैसे दो प्लेयर हो गए ना ये आ, Mohammad Imran शायद या Tayyab Abbas, इनमें से मे भी कोई अच्छा स्पिनर हो, मेरे जानकारी में अभी तक ऐसा कुछ नहीं आ रहा है क्योंकि इनके प्लेयरों के ना नाम सिमिलर से मिलते हैं और जो इनका डोमेस्टिक कंपटीशन होता है नेशनल टी ट्वेंटी कप, उसमें देखे हुए हैं सब ये, लेकिन नाम ध्यान उतना नहीं रहता। बाकी Bhanuka Rajapaksa क्यों लिया मेरे समझ से बाहर है, मोटे हैं बहुत और इस तरह की लीग्स में वो खेलने के लिए मिसफिट है, बिल्कुल मिसफिट है।
फिर आपको मिलेंगे मोहम्मद सॉरी Dan Lawrence, जो कि पार्शली फिट हैं और शायद नहीं खेलेंगे। Rashid Khan भी डाउटफुल हैं, वैसे नाम है उनका स्क्वाड में, लेकिन वो डाउटफुल हैं टूर्नामेंट के लिए। और आखिरी प्लेयर है ताहिर Mirza Baig, लास्ट ईयर इसने ओपन किया था और अच्छा परफॉर्म किया था। बट बात वही आती है, अब आपके पास चॉइस है फरहान और शफीक में, आप उन्हीं को नहीं खिला पा रहे हो दोनों को, तो Mirza Baig को कहाँ से खिलाओगे। तो बहरहाल ये इनका स्क्वाड है। अगर मैं शॉर्ट एनालिसिस करूँ स्क्वाड का तो बैटिंग लाइनअप बहुत डीप है। शाहीन शाह अफरीदी नंबर आठ पे आ रहे हैं और वो अच्छे बल्ले घुमा लेते हैं, मेरे ख्याल से फिफ्टी तक मारी है लास्ट ईयर उन्होंने। और हैरिस भी बल्ला घुमा लेता है, तो बैटिंग नंबर नौ तक इनके पास हो गई। बॉलिंग आप देखो इनकी छः से स्टार्ट होती है और ग्यारह तक है, यानी कि पाँच से सात बॉलिंग ऑप्शन है, जिनमें से चार जेन्युइन विकेट टेकर्स हैं। दो अच्छे ऑलराउंडर मिलते हैं आपको, राजा और वीज, जो कि आपको आराम से पाँच छः ओवर बड़े प्यार से निकाल के देंगे आपस में। और एक कैप्टन एटलीस्ट PSL के लेवल का इनके पास बहुत अच्छा है, आगे से लीड करता है, कई बार मैंने देखा बल्ला उठा के चलता है। ये कॉन्फिडेंस बड़ी बात है। आपने देखा होगा जब तक रोहित शर्मा विराट कोहली कैप्टन नहीं थे वो बॉलिंग किया करते थे, बट अब वो बॉलिंग करना छोड़ दिए बिल्कुल, क्योंकि एक वो रहता है कि मैंने ओवर किया, बड़ा पड़ गया तो क्या होगा। तो मुझे ये बात अभी तक शाहीन अफरीदी में अच्छी लग रही है कि वो ये कहने को तैयार है कि चलो मैच हार गए हार गए, पर मैं जाऊँगा छक्के बजाऊंगा। और I think उसमें पोटेंशियल भी है, ऐसा नहीं ना कि वो सिर्फ एक झूठा कॉन्फिडेंस शो कर रहा है, उसमें है एबिलिटी, वो दिखा है कई बार। प्रेडिक्शन की बात करते हैं, ये टीम इस बार इजीली क्वालिफाई करनी चाहिए, कोई हैरानी की बात नहीं है। हाँ, एक केस में ये टीम क्वालिफाई नहीं करेगी, इसको ऊपर से फोन आ जाएगा जब, और अगर ऐसा होगा तो ये टीम काफ़ी जैकपॉट देगी। सवाल ये है कि क्या हम उसको पकड़ पाते हैं कि नहीं। तो गाइस ये मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक है, लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन में पोस्ट कर दूंगा। अगर आपसे लिंक ज्वाइन ना हो डिस्क्रिप्शन से तो आप मुझे मैसेज करना मेरे यूजर नेम के ऊपर, मैं आपको वहाँ पर लिंक शेयर करके ज्वाइन करा लूँगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। Till then good bye and good luck.